मित्रों नमाय संस्किता है संस्कित देवाड़ी गंगा चैनल पर इस समय हम लग्सिधान कौमदी का प्रक्रण चल लहा है उसी प्रक्रण में हमारा अगला सूत्र है उच्चैरुदार्त काउं सा सूत्र है उच्चैरुदार्त है यह एक उदार्त संग्या करने वाला सूत्र है और इसका सूत्र करमांख है कि प्रथा मध्याय का दूसरे पाद का उन्तीसमा सूत्र है उच्चैरुदार्त है तो यह सूत्र बताएगा कि आखिर उदार्त है क्या यह वह स्वरों की यह उदार्त संग्य करता है तो उच्चाई यह एक अब्यपद है उदात्व है एक दूसरा पद है प्रथम पद उच्चाई रुती मेर्शाव था तो यह जो है दूपद अर्थात इस सूत्र में दो पद है और इस सूत्र में इसके पहले एक शूत्र था और वह हमारा सूत्र था कि इसके पहले जो हमने हरस्वदीर्ग प्लूत संग्या करने वाला सूत्र पढ़ा था उकालो जजरस्वदीर्ग प्लूता है तो वहां से अच्च की अनुवृत्ति आजाएगी उच्चर उदात्त अच्च मनें अच्च क्या तो अच्च जो है उसकी क्या हो उदात्त संग्या हो लेकिन कैसे अच्च की तो यहां पर इसकी जब हम व्याख्या करेंगे कि जो वरणों का या जो स्वरों का उच्चारण अस्थान है उस उच्चारण अस्थान के यदि उपरी भाग से स्वर को बोला जाए यदि उस उच्चारण अस्थान के उपरी भाग से जिसे अस्थान से कोई वरण उच्चरित होता है वह उच्चारण अस्थान के जो है यदि उपरी भाग से उस स्वर को या उस वरण को उच्चरित किया जाता है तो ऐसे स्वर को हम उदात करते हैं उदात का अर्थी होता है कि उचाण अस्थान के उपरी भाग से बोलना, सभी वरणों के उचाण अस्थान अलग-अलग हैं, कंठ, ताल, मुर्धा, आदी, कंठ, ताल, मुर्धा, डंत यह सब क्या हैं, सभी वरणों के उचाण अस्थान अलग-अलग हैं, अब किसी वरण के उचाण अस्थान में दो भाग होते हैं, कितने भाग होते हैं, दो भाग होते हैं, और वह जो दो भाग हैं, उन्हीं दो भागों में एक उपरी भाग होगा, एक नीचली भाग होगा, जैसे हम अ लेते हैं, यह जो अवर्ण है, यह कंठ से उच्छरित होता है, यह कंठ से भाग बताए यह जो है उपर दूसरा होता है नीचे जो हम इसी वर्ण को कंठ के उपरी भाग से बोलें या कंठ के उपर के भाग से अगर हम अवर्ण का उचारण करेंगे तो वह अवर्ण क्या माना जाएगा उदात्त माना जाएगा दूसरा तो यह पर यह सुट रही बताया कि यह उचैर उच salvar उदात्त है तो यह निर्धारित किया कि स्वरूं में यदि हम किसी स्वर को उदात्त करके बोलते हैं या अपने उचारण अस्थान से थोड़ा सा उसके उपरी भाग से बोलते हैं तो वह वण उदात्ट कहलाएगा, तो अब इसका एक अगला सूत्र है, और वह हमारा अगला सूत्र है, निचरीर नुदात निच्चे नुदात अव इसका सोत्र क्रमांख है एक दो तीस अथार प्रथम अध्याय का दूसरे पाज का तीसमा सोत्र तो यह बचाएगा निच्चे नुदात सारी प्रक्रिया वही है यह अनुदात करने वाला सूत्र है तो बताएगा कि ऐसे स्वर जिनका अपने उचार अस्थान के नीचले भाग से उस स्वर को अगर उचारित किया जाता है या बोला जाता है तो ऐसे स्वर को हम अनुदात कहेंगे उसे स्वर को हम क्या करेंगे अनुदात कहेंगे तो यह सूत्र अनुदात करने वाला है यह अनुदात संग्या करने वाला सूत्र है यह उदात संग्या करने वाला सूत्र है जब यही आवन उपरी भाग से बोला जा रहा था यही आवन जो है जिसका उचाण स्थान कंठ था जब यह उपरी भाग से बोला जा रहा था तब य लेकिन इसी कंठवन के उपरी भाग से बोला गया तो उच्चेर उदार्त पहला या और इसी कंठ से यह नीचे की वन्हें अपने उचार्ण अस्थान से नीचे की तरफ नीचे की तरफ से अगर उच्चरित हो रहा हो तो वह जो है क्या कहलाएगा वह क्या कहलाएगा वह अनुदात कहलाएगा कंठवन के अपने उच्चार्ण अवर्ण जो है कंठ है कंठवन के कंठ के यदि उपरी भाग से बोला गया तो वह वन जो है उदात कहलाएगा यदि कंठ के नीचले भाग से बोला गया उचैर करने वाला सूत्र है तो इसी तरह है इह है री है जप्रकार से हमें सभी वरणों कि जो है उचैरन स्थान है तो जैसे कोई मुर्धन्यवर्ण है, यदि मुर्धन्यवर्ण में जो उचानस्थान मुर्धा का है, यदि उसको थोड़े से उपरी भाग से बोला गया, तो वह उदात कहलाएगा, यदि मुर्धा के थोड़े से निचले भाग से बोला गया, तो वह जो है, निचले भाग से इसकी सूत्र संख्या है प्रथा मध्याय के दूसरे पाद का 31 सूत्र है इसमें भी जो है उकालो जजहर स्वदीरगेश प्रुतह से जो है अच की अनुबृत्ती आएगी तो समा हर स्वरित अर्थात ऐसे उच्चारल करना स्वरों का जो तो न अनुदात हों जो न तो उदात हों अर्थात और अनुदात दोनों न होकर मध्भाग से बोला जाएं ऐसे स्वर को हम स्वरित कहते हैं तो समाहर दो यह बताया कि जो उधात और अनुदात के बीच में बोला जाए ऐसे स्वर को हम स्वरित कहते हैं तो यह उधात अनुदात स्वरित के जो भेद है यह लौकिक संस्क्रित में तो कम प्रयोग मिलते हैं लेकिन जो भायडिक संस्कृत है, जो भायडिक ब्राम्वर होते हैं, वह जब इस तरह से करते हैं, तो वही वहाँ पर उन्हों की उदात अनुदात स्वरित को चढ़ा कर बोलना, ओम गाल के होता है, तो उसी तरह जो है, वह चढ़ाः और उतार को उन्हीं पर उदात तो इस प्रकार से उच्चाइर उदात्त हैं उदात्त संगया करने वाला सूत्र है और समाहार स्वरित है यह स्वरित संग्या करने वाला सूत्र है तो अब हम जो है अगले सूत्र की तरह चलते हैं अल्या करहां करेंग से घृटा अल्या वाला संग्या यह कि तरु।